कितना अच्छा होता ना हमें कोई ऐसी चीज मिल जाती जो हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बना दे कमजोर बालों को मजबूत बनाए नए बालों को उगाने में मदद करे गंजे के सिर पर भी बाल उगा दे जी हाँ दोसों आपकी हेर ग्रोथ को दुगनी कर दे तो बस आज मैं आपके लिए वही रेमेडी लेकर आई हूँ आपके स्केल्प को हैल्दी बनाएगी और जब बालों की जड़े स्रॉंग होंगी तो अपने आप आपका हेर फॉल बालों का जड़ना बालों का तूटना काफी हद तक रुख जाएगा सब्ताह में दो बार आप इस रेमेडी को जरूर लगाए एक ऐसा हेर ग्रोथ टॉनिक है दोसों जिसके पहले बार के समाल से फर्क महसूस करने लगेंगे पास से छे लॉंग जरूर लें लॉंग हमारे स्कैल्प के किसी भी तरह के इंफेक्शन को संक्रमन को दूर करती है डैंडर्फ की समस्या दूर करती है बालों में चमक लाती है अगली चीज फ्लैक सीड अलसी के ये बीज इतने ताकतवर बीज होते हैं दोसों जिसका इस्त चमक आएगी बालों का जड़ना बंद होगा अगली चीज जो कि यहां पर इस्तमाल करूंगी फ्लैक सीड के अलावा वो है मेरा फेनुग्रिक सीड जिसे हम लोग मेथी के बीज भी कहते हैं प्रोटीन विटामिन से भरपूर होते हैं मेथी के बीज साथ ही लेंगे हम दो चमच राइस को इसा भी चावल ले मोटा चावल बारिक चावल जिस भी राइस का इस्तमाल करते हैं चावल का पानी चावल में कुछ ऐसे एमीनो एसीड होते हैं राइस वाटर में जो बालों को सिल्की शाइनी बालों को मस्बूत बनाते हैं साथ ही साथ हमारी हेर ग्रोथ को फास्ट करेंगे मैंने चार इतने पावरफुल इंग्रिडेंट का इस्तमाल किया है दो चमच फ्लैक सीड ओमेगा 3 फैटी एचीड ओमेगा 6 फैटी एचीड होता है अलसी के इन बीजों में फोशक तत्वों का भंडार है दोस्तों इतने सारा इसमें न्यूट्रियेंट्स होते हैं साथ ही मेथी के बीज इन में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है पोटेशियम होने के कारण मेथी के बीजों का एप्लिकेशन प्रीमेचर ग्रे हेयर की समस्या को दूर करता है बाल जल्दी सफेद नहीं होते बालों में लंबे समय तक कालापन बना रहता है पांस से छे लॉंग ली है, एक बड़ा चम्मा चावल लिया है, राइस, ताकि चावल जो है, आपके बालों के लिए, वैसे भी आपने सुना होगा, जो राइस है न, हमारे स्किन के लिए और हमारे बाल, दोनों के लिए बहुत बेनिफीशल होता है, चारों चीजों को अच् तुरंट भी बना सकते हैं, हेर वाश करने से आधा गंटा पहले आपको इस हेर टॉनिक को लगाना, आप अभी देखिएगा, दोसों ये इतना बड़िया बनता है, और इतना अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है, कि आप खुश हो जाएंगे दोसों, कि मैंने बहुत पानी डालने के बाद, आपको इसे तुरंट अगर बनाना है, तो आप इसे बॉइल करने रखे, उबाल लीजे, ताकि इसका जेल निकल जाए, कढ़ाई में डाल दिया है, एक गिलास के करीब पानी डाला है, छोटे गिलास भर के आप कह सकते हैं, एक कप के करीब पानी, ज आथी साथ, फ्लैक सीड, अलसी के बीज, बहुत जादा फायदे मंद होते हैं, दोस्तों, हमें कई बिमारियों से बचाता है, अलसी का सेवन, उसी तरह से हमारे बालों की ग्रोथ को फास्ट करता है, बालों की जड़ों को जब इतना अच्छा नरिश्मेंट मिलेगा ना द बताऊंगे अप्लिकेशन कैसे लगाना है, जब मेलनीन का उत्पादन बढ़ता है, इंक्रीज होता है, तो बाल जल्दी सफेद नहीं होते हैं, एक उम्र आने पर ही बाल सफेद होंगे, अब आप देख सकते हैं, करीब करीब इसका जैल निकलना शुरू हो चुका है, आप को इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, मुझे कम से कम बारा मिनट पूरे लग चुके हैं, और एक दो मिनट के अंदर ही मैं अब गैस को बंद कर रही हूँ, ताकि अच्छी तरह से ये जैल निकल जाए, देखिए, अब इसमें गाढ़ा पना गया, इतना ही आपको पकाना है इसे पकाने के बाद तुरंत ही चान लें, इसे रखना नहीं है नहीं तो आपको चानने में परिशानी होगी, कपड़े से चानने, चाननी से चानने, मैं तो हमेशा चाननी का ही इस्तमाल करती हूँ दोस्तों, कपड़े से चाननेंगे ना, फिर कपड़ा धोना पड़ता है उसे च्छन्नी इस्तमाल करें आप अराम से च्छन्न, हाँ गरम होना चाहिए ठंडा हो जाएगा तो आपको बहुत परिशानी होगी च्छन्ने में ये देखे कितना अच्छा गाड़ा सा जो जैल निकला है न अब समझ सकते हैं कितना सारा इसमें न्यूट्रियंट्स होगा जो अभी मैंने आपको बना कर बताया है मेथी के बीज, प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है, मेथी के बीज में विटामिन C होता है हमारे scalp को healthy बनाएगा चावल बालों में सिल्की शाइनी बालों को मजबूत बनाएगा rice मैंने सारी चीजों को सारे star ingredient को चुन कर लिया है इन सारी चीजों में एक natural oils होता है वो भी इसके अंदर आ चुका है बहुत ही powerful hair growth यह हमारा चुट टॉनिक बना है न इसे जड़ों पर लगाकर बालों की आदे घंटे रखिए सभी उम्रवाले इसे लगा सकते हैं और आदे घंटे के बाद आप hair wash कर सकते हैं चाहें अगर बाल बहुत ज़ाद आपके सूखे लगते हैं तो नारियल तिल डालें नहीं तो बिलकुल मट डालें एक cotton ले लिजे cotton की help से पूरी roots पर लगाईए दोनों तरीके बताऊंगी आपको मैं cotton से या इस तरह का कोई dropper है या आपके पस कोई मोटे छेद वाली bottle है उसमें भी डाल सकते हैं spray की bottle में नहीं आएगा क्योंकि ये spray नहीं होगा ठिक है देखे कितना गाढ़ा जैसे हमारा castor oil होता ना कितना गाढ़ा होता castor oil बिलकुल उससे भी थोड़ा गाढ़ा रहना चाहिए पूरी roots पर लगाईए कमाल का result मिलेगा आप लोग खुश हो जाएंगे दोस्तों इतनी powerful remedy आज आपके लिए लेकर आई हूँ तो मेरी बेटी cotton से भी लगा रही है finger tip से भी उसे लगाना ज्यादा सुविधा जनक लग रहा है देखेगा इतना अच्छा result मिलेगा ना जो चमक आईगी hair wash के बाद आप लोग खुश हो पूरे इस gel को इस scalp पर लगाएं लंबाई पर लगाना जरूरी नहीं है आप पूरे scalp पर लगाएं साथ ही दोस्तों मुझे एक comment जरूर करिएगा आप मेरे इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैट कर देख रहे हैं comment में आप अपना नाम लिखे और जगह का नाम लिखे ताकि अगले वीडियो में मैं आपको thanks बोल सकूँ ये जान सकूँ कि ये वीडियो कहां से देखा जा रहा अगले वीडियो में आपका नाम एनाउंस करूँगी मैं तो please comment जरूर करिएगा वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दीजेगा टिप्सीयेटर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो देखे इस तरह से मेरी बेटी ने बहुत ही अच्छे तरीके से पूरे स्कैल पर इस जेल को लगा लिया है जो थोड़ा बच रहा है ना वो उसे बालों के पीछे भी पार्टिशन करती जा रही है और इस जेल को लगाती जा रही है जो घर की चीजे होती है वो 100% प्योर होती है इसमें किसी तरह की कोई मिलावट नहीं होती ना कोई कलर है ना प्रिजर्वेटिव ना कोई खुशवू जितना हो सके अपने बालों पर नैचरल चीजों का इस्तमाल करें बाजार वाले कैमिकल वाली चीजों से अपने बालों को बचा कर रखें खोव अच्छी तरह से लगाने के बाद आदे गंटे अपने बालों को इसे इसमें लगाक बालों में लगा के रखें फिर hair wash करिए जितने अच्छी care करेंगे उतना अच्छा रहेगा खाने पीने का ध्यान रखें पानी जादा से जादा पिएं एक आवला daily खाना चाहिए फ्लैक सीट खाएं, कड़ी पता, मीठा नीम जिसे curry leaves कहते हैं एक डंडी रोज चबा कर खाएं या पांस से छे पतियां भी बोल सकते हैं खाएं, खाने पीने का ध्यान रखें बालों में सब्ता हमें दो बार तेल लगाएं बालों का जड़ना बंद होगा नय बाल उगनाय स्टार्ट होगे आपकी पतली चोटी मोटी